Hello students, welcome back to my channel. आज हम लोग क्लास इलेवेंथ का Sets चैप्टर पढ़ रहे हैं, जो कि मैंने 1.1 और 1.2 की एक्सरसाइज तो आपको बता दी थी। आज हम लोग 1.3 का इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़ते हैं। ठीक है, बहुत ईजी है ये एक्सरसाइज। इसमें क्या बता रखा है, सबसे फर्स्ट टॉपिक है इसमें सबसेट्स। सबसेट्स का मैंने जब आपको इंट्रोडक्शन पार्ट दिया था तब आप मैंने आपको साइंस बताए थे बहुत सारे। उसमें मैंने आपको एक ये साइन बताया था कि इसको हम सबसेट बोलते हैं। ठीक है, ये ऐसा एक साइन होता है जिसको हम सबसेट बोलते हैं। अब मैं इसका आज मतलब समझाती हूँ कि बेसिकली सबसेट होता क्या है। A set is said to be a subset of a set B if every element of A is also an element of B. क्या बोला इसका मतलब कि अगर हमारा एक, दो सेट हैं, A और B हमारे दो सेट हैं, इस सेट में if every element of A, A के सारे के सारे एलिमेंट B में मौजूद हों, ठीक है, ए के, ए के सारे एलिमेंट B में हमारे पास हों, तो वो ए जो है वो बी का सबसेट कहलाएगा। मैं एग्जांपल देती हूँ, जैसे ए में है मेरे वन टू थ्री, ठीक है, और बी में मेरे हैं वन टू थ्री फोर, तो आप कह सकते हो कि ए के जो एलिमेंट्स हैं यानी वन टू थ्री वो बी में भी हैं, वन टू थ्री, ये सारे के सारे एलिमेंट्स ए के जो एलिमेंट्स हैं वो बी में हमारे पास अवेलेबल हैं। तो इसका मतलब मैं कह सकती हूँ कि ए जो है वो मेरे बी का सबसेट है। यहाँ इसको कैसे डिनोट किया जाता है, इसको ऐसे लिखा जाता है A is a subset of B. जरूरी नहीं है कि बी के सारे एलिमेंट्स हमारे पास ए में मौजूद हों, लेकिन ए के सारे एलिमेंट्स बी में तो होने ही चाहिए, तो ही वो उसका सबसेट होगा। अब इसको हम ऐसे कैसे लिखते हैं वो बता रही हूँ मैं। A is a subset of B where A belongs small a यानी element A belongs to capital A and A that is belongs to B also. अगर ए एलिमेंट बी ए में है तो एक दूसरा जो एलिमेंट ए है वो भी बी में होना चाहिए, दोनों ही सेट में ए एलिमेंट होना चाहिए। ठीक है, जैसे एक और एग्जाम्पल मैंने यहाँ लेकर समझाया है, A is equal to set of all alphabets A to Z. ठीक है, हमारे पास एक सेट है ए जिसमें सारे अल्फाबेट्स हैं, यानी कि A B C D E F G H I J up to Z, यहाँ तक सारे अल्फाबेट्स हमने एक सेट में डाल रखे हैं। और एक और सेट है बी जिसमें है बी एफ ई, सिर्फ तीन एलिमेंट्स हैं बी एफ ई जो हमारा बी सेट में है। तो मैं कह सकती हूँ कि इस ए टू जेड में बी एफ ई भी इंक्लूड होगा, तो B set is a subset of A. तो मैं यहाँ बोल सकती हूँ here all the elements of B are included in A set, यानी बी जो है मेरा ए का सबसेट है। जरूरी नहीं है, वापस बता रही हूँ, जरूरी नहीं है कि ए सेट के सारे एलिमेंट्स बी सेट में मौजूद हों, लेकिन बी के सारे एलिमेंट्स ए में मौजूद होने चाहिए। मतलब जिसको भी आप बता रहे हो सबसेट है उसके सारे एलिमेंट्स दूसरे सेट में होने चाहिए। A is a subset of B if A, uh, if A is an element of A implies that A is an element of B also. ठीक है, अगर ये इसका सबसेट है तो इसका मतलब ये होता है कि ए अगर ए का एलिमेंट है तो इसका मतलब जो एलिमेंट ए में है वो वही वो सारे एलिमेंट्स बी में भी मौजूद हैं। मतलब अगर ए को ये वाला जैसे कोई एलिमेंट है स्मॉल ए, वो कैपिटल ए को बिलोंग करता है सेट को, तो जो स्मॉल ए एलिमेंट है वो बी को भी बिलोंग करता है। इसको मैं इजी कर देती हूँ। पी एक सेट है हमारा, ए पी एक एलिमेंट है जो कि ए सेट में बिलोंग करता है, अगर ये दोनों सबसेट हैं तो इसका मतलब पी एलिमेंट जो है वो बी में भी बिलोंग करता होगा।
अब ये देखिए, अगर वो सबसेट नहीं है तो उसको कैसे शो किया जाता है? When it is not a subset it is shows like this, यानी A is not a subset of B, यानी ए बी का सबसेट नहीं है, इसको आप ऐसे शो करोगे, ठीक है, अगर वो उसका सबसेट नहीं है। अब it is also, uh, it is not required that every element of A and B should be same. अच्छा हाँ, एक और चीज़, अगर जरूर, मैंने अभी आपको बताया था कि ज़रूरी नहीं है कि ए और बी के सारे एलिमेंट्स मौजूद होते हैं, ए और बी के सारे एलिमेंट्स एक दूसरे में मौजूद हो। अगर ऐसा कोई कंडीशन है कि ए के सारे एलिमेंट्स बी में मौजूद हैं और बी के सारे एलिमेंट्स ए में भी मौजूद हैं, तो इसका मतलब ए और बी क्या हो गए हमारे इक्वल सेट्स, जो आपको पिछली वाली एक्सरसाइज में मैंने समझाया था। तो अगर A is a subset of B and B is also a subset of A, इसका मतलब ए और बी क्या हैं, इक्वल। ओनली इसको हम लोग <clears throat> ये चीज़ लिख सकते हैं कि ए अगर बी का सबसेट है और बी अगर ए का सबसेट है तो A is equals to B होगा। लेकिन अगर एक ही एक सबसेट है, यानी ए ही सबसेट है बी का, तो इसका मतलब ज़रूरी नहीं कि बी के सारे एलिमेंट्स ए में भी मौजूद हों। एक ये साइन होता है ऐसे जो बनाया जाता है दोनों तरफ से, एक तो होता है विच इंप्लाइज और दोनों साइड से अगर होता है तो इसको बोलते हैं इफ एंड ओनली इफ या फिर और आई डबल एफ इफ, ठीक है। तो <clears throat> ये है सबसेट्स के बारे में जो मैंने आपको बताया कि कौन सा सबसेट क्या होता है, कैसे डिनोट किया जाता है, उसको कैसे लिखा जाता है और उसको एग्जाम्पल के थ्रू हम कैसे समझ सकते हैं। तो ये था सबसेट। नाउ अब हम लोग सबसेट्स में आगे बढ़ते हैं। अ, वो क्या बोल रहा है, every set A is a subset of itself, that is A is a subset of itself, ठीक है। ये, अ, एक रूल होता है या एक ये आप चीज़ कह दीजिए कि है ना, ये एक फैक्ट है कि हर, हर सबसेट जो होता है वो, हर सेट जो होता है वो खुद का ही सबसेट होता है। मतलब अगर मैंने ए लिखा है वन और टू, तो जो सबसेट इसका जो होगा ना, A is a subset of A itself, वो खुद का ही सबसेट होता है, मतलब उसके खुद में ही वन और टू इन्वॉल्व होता है। तो A is a subset of itself. Now अब हम पढ़ते हैं एम्प्टी सेट जो हमने पढ़ा था। एम्प्टी सेट यानी जिसको अपन नल सेट या वॉइड सेट भी बोलते हैं, ऐसे फाई से डिनोट किया जाता है, हैज नो एलिमेंट, जिसके अंदर कोई भी एलिमेंट्स नहीं होता। देयरफॉर जो नल सेट होता है is a subset of every sub every set, ठीक है। मतलब हर सेट का एक सबसेट क्या होता है, नल सेट। फाई सेट या नल सेट, ये हर एक सेट का सबसेट होता है। तो आप जब भी सबसेट्स बनाओगे तो आपको एक फाई करके जो, अ, साइन होता है वो तो आपको बनाना ही है, मतलब phi is a set of, uh, every subset, यानी empty set is a set of every subset. जैसे कुछ एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ ले रखे हैं। ए दे रखा है क्यू, क्यू क्या होता है अपना, सारे रैशनल नंबर्स, ए में इन्वॉल्व है सारे रैशनल नंबर्स और बी में इन्वॉल्व है सारे रियल नंबर्स। तो रियल नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिसमें रैशनल इरेशनल सारे इन्वॉल्व होते हैं। तो रियल नंबर्स तो हमारा सबसे बड़ा सेट हो गया, उसके अंदर रैशनल नंबर्स हैं, ठीक है। तो रियल नंबर्स में रैशनल नंबर होते हैं सारे। तो ए जो होगा वो क्या होगा, बी का सबसेट होगा। A is a subset of B, A क्या है, बी का सबसेट है। अब देखिए सेकंड एग्जाम्पल, सेकंड एग्जाम्पल मैंने लिख रखा है वन थ्री फाइव। बी एक सेट बना रखा है X such that X is an odd natural numbers, odd natural number is one three five seven, ये सब लेस देन सिक्स, उसने एक आगे कंडीशन क्या दे दी, लेस देन सिक्स, सिक्स से छोटे यानी वन थ्री और फाइव ही होते हैं। तो इसका मतलब बी सेट भी मेरा वन थ्री और फाइव का ही बनेगा।
तो ए मेरा क्या बना है? वन थ्री फाइव, बी भी क्या है? वन थ्री फाइव, यानी ए बी का सबसेट है और बी भी ए का सबसेट है, दोनों में एलिमेंट सेम है, कोई भी एक्स्ट्रा एलिमेंट ना तो ए में है ना बी में है। तो बी, ए भी सबसेट है बी का और बी भी सबसेट है ए का, इसका मतलब ए और बी क्या है? बराबर है, they are both are equal. अगर एक दूसरे के सबसेट होते हैं तो वो क्या होते हैं? इक्वल। थर्ड देखिए, थर्ड मैंने क्या लिख रखा है? ए लिख रखा है ए ई आई ओ यू, यानी चाहे हमारे जो वॉवल्स हैं उनको मैंने एक सेट बना के लिख रखा है, और बी लिख रखा है ए बी सी डी। तो <clears throat> इसमें ए है, इसमें भी ए है, ई है क्या? नहीं है, इसमें बी है, इसमें बी है क्या? नहीं है। तो इसका मतलब ए बी का सबसेट नहीं है और बी भी ए का सबसेट नहीं है, दोनों ही एक दूसरे के सबसेट नहीं है, क्योंकि दोनों में डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स हैं। नाउ अब हम आगे चलते हैं। आगे क्या बोल रहा है? Let A and B be two sets. If A is a subset of B and A is not equal to B, then A is called the proper subset of B and B is called the super set of A. इसका मतलब क्या बोल रहा है? जैसे ये क्वेश्चन था, इस ये वाला क्वेश्चन देखिए, इसमें ए में तो सारे रैशनल नंबर्स थे और बी में सारे रियल नंबर्स थे, तो बी बड़ा सेट है हमारा, तो उसको बोलते हैं सुपर सेट, ठीक है। और बी ए जो छोटा सेट था, जो ए का, जो बी का सबसेट था, वो कहता है, उसको बोलते हैं प्रॉपर सबसेट, ठीक है। यानी जैसे अगर ए सबसेट है बी का, यानी ए में मैंने लिख दिए वन टू थ्री फोर, ठीक है, और बी में मैंने एक सेट बना दिया one two three four five six, ऐसे मैंने सेट बना दिया, ठीक है। तो ए सबसेट बनेगा बी का, तो बी को जो, बी जो ज़्यादा एलिमेंट वाला है वो कहलाएगा सुपर सेट, और ए जो कम एलिमेंट वाला है वो कहलाएगा प्रॉपर सबसेट। जैसे यहाँ एक एग्जाम्पल दे रखा है, ए है वन टू, बी है वन टू थ्री, तो ए तो सबसेट है बी का, ये पता चल रहा है क्योंकि वन और टू इसमें भी इन्वॉल्व है और इसमें भी इन्वॉल्व है। थ्री नहीं है तो बी थ्री इसका सब, बी इसका सबसेट नहीं है, लेकिन ए तो इसका सबसेट है। तो जो बी है वो कहलाएगा सुपर सेट और ए जो कहलाएगा वो कहलाएगा पावर सेट ऑफ बी और बी कहलाएगा सुपर सेट ऑफ ए, ठीक है। तो ये तो थे सबसेट के बारे में। तो आगे हम बढ़ते हैं। इसमें क्या बोल रहा है, एक बता रहा है वो singleton set. Singleton set क्या होता है? अगर किसी सेट में सिर्फ एक ही एलिमेंट है, only if an set has only one element, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं सिंगलटन सेट, ठीक है। जैसे ए है, ए में एक ही एलिमेंट है वन, जिसको हम बोलते हैं सिंगलटन सेट। अब एग्जाम्पल नाइन्थ है जो कि हमारी बुक का, एनसीईआरटी बुक का एग्जाम्पल है, वो हम ले, सॉल्व करते हैं। एक हमको सेट दे रखा है फाइव, ठीक है, दूसरा सेट दे रखा है ए वन थ्री, तीसरा सेट दे रखा है बी जो कि है वन फाइव नाइन, और सी दे रखा है one three five seven nine, ठीक है। अब हमको कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, इसमें बोल रखा है कि इसके अंदर सिंबल इंसर्ट करना है हमें, हमारे सेट्स के जो सिंबल हैं। फाइव डैश बी, क्या फाइव बी, बी क्या है हमारा वन फाइव नाइन, फाइव है मेरा ये, तो फाइव हमेशा, मैंने अभी पीछे अपन ने पढ़ा था कि फाइव हमेशा किसी भी सेट का सबसेट होता है, तो phi is a subset of B, her set का वो सबसेट होता है, तो फाइव क्या होगा, is a subset of B, तो हम सबसेट का यहाँ साइन लगा लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम, उसने हमको दे रखा है ए, इसने बेसिकली मैंने यहाँ साइन लगा दिया, उसने क्वेश्चन दिया है ए डैश बी, ठीक है, ए बी, ए और बी में देखते हैं, ए में वन है, बी में भी वन है, ए में थ्री है, बी में है क्या थ्री नहीं, अब बी में फाइव और नाइन क्या ए में है? नहीं है। तो ए और बी में कोई रिलेशन नहीं है, यानी A is not a subset of B, क्योंकि थ्री तो ए को बिलोंग करता है और थ्री जो है वो बी को बिलोंग नहीं करता। तो ए क्या है? It's a not, it's not a subset of B, ठीक है, ये साइन लगा दिया। अब एक क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है ए डैश सी, ए और सी के बीच में बताना है। अब ए और सी, ए में वन है, सी में भी वन है, ए में थ्री है, सी में भी थ्री है, तो ए और ए के सारे एलिमेंट सी में मौजूद हैं, तो इसका मतलब ए और सी क्या है? सबसेट है। ए और सी क्या है? सबसेट है, वही साइन मैंने यहाँ लगा दिया। नेक्स्ट देखते हैं बी और सी बोला है उसने, बी डैश सी, बी और सी, बी और सी में देखिए वन फाइव नाइन है, तो वन है, यहाँ वन है, फाइव भी है, हाँ नाइन भी है, तो बी और सी क्या है? बी इसका सबसेट है सी का। तो ऐसे आपको देखकर साइन लगाने हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल जो एग्जाम्पल टेन है वो देखते हैं हम। उसने एक ए, ए सेट दे रखा है ए ई आई ओ यू, यानी हमारे सारे वॉवल्स का। बी सेट दे रखा है ए बी सी डी। अब उसने बोल रखा है ए और बी के बीच के रिलेशंस बताने हैं हमको। ए ए है, ई नहीं है, आई भी नहीं, ओ भी नहीं है। इसमें देखते हैं बी में ए है लेकिन बी सी डी नहीं है, तो इसका अंदर ए और बी में कोई रिलेशन नहीं है, यानी ए जो है वो बी का सबसेट नहीं है और ना ही बी जो है वो ए का सबसेट है। बहुत ईजी है, इसको देखकर ही आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो वहाँ पे आप लिखिएगा जैसे ए ई ई आई ओ यू, ये जो है सारे एलिमेंट्स ये ए को तो बिलोंग करते हैं लेकिन बी को बिलोंग नहीं करते, और बी सी डी जो है वो बी को बिलोंग कर रहे हैं लेकिन ए को बिलोंग नहीं कर रहे हैं, इसीलिए ए बी का सबसेट नहीं है और बी भी ए का सबसेट नहीं है। नाउ अब हम लोग मूव ऑन करते हैं जो कि एग्जाम्पल इलेवेंथ है, उसमें क्या बोल रखा है उसने, let A B and C be three sets. उसने तीन सेट दे रखे हैं ए बी और C. If A belongs to B and B belongs to C, A sorry A belongs to B है, ठीक है, ध्यान रखिएगा ए बिलोंग कर रहा है बी को और ये है B is a subset of C, यहाँ पे बिलोंग का साइन है और यहाँ सबसेट का साइन है। Is it true that A is a subset of C? अब हमको प्रूव करना है कि क्या ए भी सबसेट है सी का। एक एग्जाम्पल के थ्रू बनाना है। एक चीज ध्यान रखिएगा, बिलोंग का मतलब होता है पूरा का पूरा जो ए है वो बी में है, इसका मतलब एलिमेंट्स नहीं, पूरा का पूरा सेट ए बी में इंक्लूडेड है, सेट पूरा का पूरा सेट इंक्लूडेड है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो जैसे ए मैंने ना लिया है एलिमेंट वन, बी जो होगा उसमें पूरा का पूरा ए जो सेट है वो बिलोंग करता है, यहाँ पे वो पूरा का पूरा वन ब्रैकेट के साथ यहाँ पे आएगा, ठीक है, यानी पूरा का पूरा सेट आ रहा है। बिलोंग का मतलब बिलोंग का मतलब पूरा का पूरा सेट आता है, सबसेट का मतलब सिर्फ एलिमेंट से होता है, ठीक है। तो इस ये पूरा का पूरा ए जो है वो यहाँ लिख दिया मैंने और एक और नंबर टू लिख दिया, तो ये हो गया बी। अब बी बोल रहा है वो क्या इसका सबसेट है सी का, तो सी बी के सारे एलिमेंट सी में मौजूद होने चाहिए, तो बी का मैंने लिखा ये वन, इसका लिखा टू और इसका एक और एलिमेंट लिख दिया थ्री सी, ठीक है। अब मेरे को चेक करना है ए और सी। अगर आप चेक करेंगे ए में क्या है, ए के एलिमेंट जो हैं वो वन ही है, लेकिन बी के एलिमेंट क्या है, टू है, थ्री है। क्या बी के अंदर सिंगल वन है क्या? कहीं पर भी नहीं है। ये है वन लेकिन ये ब्रैकेट्स के साथ है, ब्रैकेट्स के साथ इसके अंदर नहीं है। अगर ब्रैकेट्स के साथ इसके अंदर होता तो ए में कैसा लिखा होता, ऐसे दो ब्रैकेट्स बने होते।
इस टाइप से, ठीक है। तो यानी ये पूरा अगर होता तो मैं कहती हाँ ये इसका सबसेट है, लेकिन यहाँ पे हमारा एलिमेंट वन है, ब्रेसेस तो हमारे सेट के ब्रेसेस हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये कह सकती हूँ मैं कि A is not a subset of C. देखिए वापस क्या बोल रही हूँ मैं, अगर ए में जैसे इसके लिए सबसेट होने के लिए ए में जो वन है वो ऐसे लिखा हुआ होना चाहिए, यानी ये जो है ये पूरा, अ, एलिमेंट होना चाहिए सेट के साथ, इस ब्रेसेस के साथ एक एलिमेंट होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे इस खाली ब्रेसेस हैं, ये तो सेट के ब्रेसेस हैं, ये जो वन है ये एलिमेंट है। तो सिंगल नंबर वन अगर सी में होता, सी में वैसे वन सिंगल नंबर होता तो मैं कह सकती थी कि ए क्या है, इसका सबसेट है, लेकिन यहाँ पर सिंगल एलिमेंट है और यहाँ पे ब्रेसेस के साथ है वन, तो ये इसका सबसेट नहीं है। तो here we can say that one तो ए को बिलोंग करता है लेकिन वन सी को बिलोंग नहीं करता है, इसका मतलब जो ए है वो सी का सबसेट नहीं है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे क्या बोल रखा है, subsets of a set of a real numbers. हम कुछ रियल नंबर्स के सबसेट्स निकालते हैं, जैसे एन, एन नेचुरल नंबर है, मतलब वन से लेके इन्फिनिटी तक, one two three four five six till infinity. Z, Z is our integers, integers क्या होते हैं, minus three, minus two, minus one, zero, one two three, fine. Q, Q क्या होते हैं, हमारे सारे रैशनल नंबर यानी पी बाई क्यू के फॉर्म के, जहाँ पे पी और क्यू बिलोंग्स टू जेड होते हैं और, और क्यू इक्वल टू जीरो नहीं होता है। अब सेट ऑफ, अब इरेशनल नंबर्स कैसे आप डिनोट करते हो, इरेशनल नंबर को आप डिनोट करते हो टी से, ये तो एन, ये Z, set of natural number, set of integers and set of rational numbers. अब आप, अ, सेट ऑफ इरेशनल नंबर को डिनोट करते हो टी से, वो कैसे लिखते हैं हम, X belongs to R, real numbers को बिलोंग करता है, लेकिन जो होता है एक्स रैशनल नंबर नहीं होता है। तो रियल नंबर में दो होते हैं, रैशनल और इरेशनल। तो अगर रैशनल नहीं है तो इरेशनल होगा, इरेशनल होगा इसका मतलब वो इस वाली कंडीशन में आएगा, ठीक है। अब देखो आप कौन सा किसका सबसेट है, मैं बताती हूँ। अ, N is a subset of Z, क्या बोल रहा है वो, सारे नेचुरल नंबर जेड में इन्वॉल्व होते हैं। आप देखिए जेड जो होता है उसमें सारे positive numbers, negative numbers and zero, ये तीनों इंक्लूड होता है। तो एन जो है one two three four five up to infinity इसमें भी है, इसमें भी है, इसका मतलब एन क्या है, सबसेट है जेड का। जेड क्या है, सबसेट है क्यू का, रैशनल नंबर का। क्यों? क्योंकि rational number is P by Q, लेकिन सारे इंटीजर्स जो होते हैं उनको भी हम पी बाय क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, और रैशनल नंबर्स में two by five, three by five ऐसे भी आते हैं नंबर्स। तो जेड जो नंबर है, ये सारे रैशनल नंबर्स होते ही हैं, तो जेड जो है वो किसका सबसेट है, क्यू का, ठीक है। अब क्यू, क्यू किसका सबसेट है, रियल नंबर्स। रियल नंबर्स में क्या होते हैं, सारे rational numbers plus irrational numbers दोनों ही इंक्लूड होता है रियल नंबर्स में। तो इसका मतलब क्यू जो है वो किसका सबसेट है, आर का। टी मतलब क्यू रैशनल नंबर सबसेट है रियल नंबर्स का, और इरेशनल नंबर्स भी सबसेट है रियल नंबर्स का, ये दोनों एक ही चीज है। अब एन जो है वो किसका, इरेशनल नंबर का सबसेट नहीं है। एन जो और टी है ये आप देख सकते हो, ये तो इरेशनल नंबर्स है, इसमें इरेशनल नंबर्स नहीं आते, इसमें सिर्फ नेचुरल नंबर्स आते हैं। तो ये किसका सबसेट है, ये इसका इरेशनल नंबर का सबसेट हो ही नहीं सकता। तो ये मैंने बता रखे हैं from the real numbers point of view. सबसे पहले जो मैंने बताया रियल नंबर्स में दो होते हैं, क्या होते हैं? रैशनल नंबर्स, ये तो है मेरा सॉरी रियल नंबर जिसको हम क्यू से डिनोट करते हैं, और इरैशनल नंबर्स जो कि है आई से डिनोट किया जाता है, ठीक है। अब रैशनल नंबर्स में हम लोगों ने देखा नेचुरल नंबर्स, जेड, डब्ल्यू, ये सारे रैशनल नंबर्स में इंक्लूड होते हैं, पी बाई क्यू की फॉर्म वाले, ये सब रैशनल नंबर्स में इंक्लूड होंगे आपके, ठीक है। तो ये आप कह सकते हो ये इसका सबसेट है, ये इसका सबसेट है, और ये दोनों इसके सबसेट्स हैं, ठीक है। इन दोनों एक दूसरे के सबसेट नहीं हैं। अब हम लोग पढ़ते हैं intervals of subset on R, of R. क्या बोल रहा है वो? तीन टाइप की हमारी इंटरवल्स होती हैं, ओपन इंटरवल, क्लोज्ड इंटरवल या ओपन या क्लोज्ड एट वन एंड, ठीक है। ये तीन टाइप्स की इंटरवल्स होती हैं। क्या कहती है इंटरवल्स? जैसे हमारी ओपन इंटरवल, ओपन इंटरवल क्या बोल रही है? इंटरवल समझ सकते हो, इंटरवल मतलब किसी, किसी दो नंबर के बीच की जो चीज़ है, जो किसी दो नंबर के बीच का जो भी एरिया है उसको हम इंटरवल बोलते हैं। किसी दो नंबर के बीच की जो भी चीज़ आती है वो हमारे सारी इंटरवल कहलाती है, ठीक है। अब ओपन इंटरवल क्या बोल रहा है, जैसे एग्जाम्पल समझते हैं इसको। ए और बी बिलोंग्स टू आर है, ए और बी हमारा आर को बिलोंग करता है, and A is less than B, ठीक है, ए हमारा बी से छोटा भी है, ठीक है। एक सेट दे रखा है Y such that A Y is greater than A and Y is less than B. Y क्या है? ए से तो बड़ा है लेकिन बी से छोटा, यानी ए और बी के बीच में है वाई हमारा जो भी नंबर है, ठीक है, यानी ए से तो वो बड़ा है और बी से छोटा है। लेकिन इसमें ध्यान रखिएगा ए और बी इंक्लूडेड नहीं है। अगर मैं बोलती हूँ a number which is greater than two but less than ten, greater than two में थ्री से शुरू होता है और लेस देन टू में नाइन तक आता है। इसका मतलब टू और टेन इसमें इंक्लूड नहीं हो रहा है, ठीक है। अगर जैसे मैंने बोला एक नंबर है एक्स जो कि क्या है, दो से तो बड़ा है लेकिन दस से छोटा है, इसका मतलब तीन से लेके नौ तक के सारे नंबर इसमें इंक्लूड होंगे लेकिन टू और टेन इसमें इंक्लूड नहीं होगा। इसका मतलब ये जो टू है वो इसमें इंक्लूड नहीं है और जो लास्ट के ये दो जो मेरे एंड्स हैं वो इंक्लूड नहीं है। तो इसे हम बोलते हैं ओपन इंटरवल, जहां पर लास्ट के जो पॉइंट्स हैं वो इंक्लूड नहीं होते हैं, ठीक है। अब इसको मैंने डिनोट किया ए से, इसको मैंने डिनोट किया बी से, इसके बीच की जो इंटरवल है वो इसमें इंक्लूडेड है, है ना, इसके बी की ए और बी इंक्लूडेड है, यानी मेरा जो टू और टेन था वो दोनों इसमें इंक्लूडेड नहीं है, लेकिन इसके बीच के सारे नंबर इसमें इंक्लूडेड हैं, ठीक है। तो बाकी के जो ए और बी हैं वो इसमें इंक्लूडेड नहीं है। ये कहलाता है ओपन इंटरवल। इसको कैसे डिनोट किया जाता है? ऐसे लेस देन या ग्रेटर देन के जो साइन होते हैं उनसे इसको डिनोट किया जाता है। अब हम पढ़ते हैं क्लोज्ड इंटरवल। क्लोज्ड इंटरवल का मैं, मैं अगर एग्जाम्पल दूं, सेम एग्जाम्पल को मैं क्लोज्ड इंटरवल में बोलूं कि a number x such that x is less than and equal to two and is sorry x is greater than and equals to two and less than and equals to ten. जो एक्स है मेरा वो दो और दो के बराबर या दो से बड़ा है या फिर दस के बराबर या दस से छोटा है। इसका मतलब दो से लेके दस तक के सारे नंबर इसमें इंक्लूड हो गए हैं, ठीक है ना, क्योंकि वो इक्वल्स टू भी बोल रहा है, यानी दो को भी इंक्लूड करना है, दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस, दस को भी इंक्लूड करना है, वो इक्वल्स टू भी बोल रहा है। Great less than and equals to, greater than and equals to, equals to भी है, इसलिए दो और टेन भी इंक्लूड हो रहा है। टू और टेन इंक्लूड हो रहा है, इसका मतलब मैंने ए और बी मार्क किया, मेरा ये ए और ये बी मार्क किया, इसको मैं इंक्लूड करूंगी तो इनको मैं दोनों को डार्क पॉइंट कर दूंगी, ठीक है, क्योंकि मेरा अंदर का इंटरवल तो इंक्लूड हो ही रहा है, साथ में ये और ये भी इंक्लूड हो रहा है, ए और बी भी इंक्लूड हो रहा है, तो इसको मैं ऐसे डिनोट करूंगी, ठीक है। अच्छा, ये जो ओपन इंटरवल था ना, इसको हम लिखते कैसे हैं, इसको डिनोट कैसे करते हैं, इसको ऐसे डिनोट करते हैं। इसके ओपन इंटरवल के ब्रैकेट्स होते हैं ऐसे, ए और बी ऐसे कर्व, ठीक है, ऐसे कर्व ब्रैकेट्स होते हैं इसके ए और बी। इसका मतलब अगर ये ब्रैकेट लगे हुए हैं तो आपका मत, इसका मतलब होता है कि ये ओपन इंटरवल है। आप इन ब्रैकेट से देखकर इनको पहचानोगे कि ये ओपन इंटरवल है कि नहीं। अगर ये केस आता है तो इसमें ऐसे स्क्वायर ब्रैकेट्स जो होते हैं हमारे, वो ब्रैकेट्स बनते हैं। द स्क्वायर या रेक्टेंगल ब्रैकेट्स आप जिनको बोल सकते हो, वो ब्रैकेट्स इसके अंदर ऐसे बनते हैं। इसका मतलब इस ब्रैकेट को देखकर मैं कह सकती हूँ कि ये क्लोज्ड इंटरवल का एग्जाम्पल है, ठीक है। ये चीज मैं लिख सकती हूँ इसके अंदर डायरेक्टली, क्योंकि इसके अंदर क्या है, ये क्लोज्ड इंटरवल है। अब हम लोग पढ़ते हैं, अब हम पढ़ते हैं ओपन और क्लोज्ड एट वन एंड। एक तरफ से वो इंक्लूडेड है और एक तरफ से इंक्लूडेड नहीं है। इसमें दो तरीके हो सकते हैं ना, जैसे ए बी ऐसा हो सकता है या ए और बी ऐसा हो सकता है, ठीक है, यानी सॉरी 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 ये ऐसा, ठीक है, एक तरफ से तो क्लोज्ड है और एक तरफ से ओपन है, और एक तरफ से क्लोज्ड है और एक तरफ से ओपन है, ठीक है। Right hand side left hand side का डिफरेंट है। इसको कैसे लिखेंगे हम, X A, X is greater than A but less than and equals to B. यहां पे आप लिखोगे X is less than, greater than and equals to A and less than B, ठीक है। इसका मतलब यहां पर जो बी ए है वो तो इंक्लूड नहीं होगा, ए की साइड से वो ओपन है और बी इसमें इंक्लूड होगा, ठीक है। यहां पर ए इंक्लूड होगा लेकिन बी इंक्लूड नहीं होगा, क्योंकि यहां से वो ओपन इंटरवल है और यहां से वो क्लोज। इसको कैसे बनाते हैं हम लोग, ये मैंने ए और बी बनाया, क्लोज्ड कहां से, बी की साइड से क्लोज है तो बी को मैंने ऐसे डार्क कर दिया और यहाँ बीच की इंटरवल डार्क कर दी, ए और बी ओपन है ए की साइड से। अब मैंने इसको ऐसे बनाया, ए और बी लिखा, यहाँ पे ए क्लोज्ड है तो ए को मैंने ऐसे डार्क सर्कल से कर दिया और इसकी बीच की इंटरवल को इंक्लूड कर दिया, लेकिन बी की साइड से वो ओपन है तो यहाँ से मैंने इसको ओपन कर दिया। तो ये है इसकी ओपन और closed interval at one end. यही चीज मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन करी है। देखिए open interval A B belongs to R, यही चीज मैंने बताई है। ए बी इसको ब्रैकेट एस टाइप से, अ, डिनोट करते हैं, ये एक ओपन इंटरवल होती है और यहाँ पे ए और B do not belong to this interval, A और बी इंटरवल में बिलोंग नहीं करते हैं। क्लोज इंटरवल, क्लोज इंटरवल को इसको ऐसे डिनोट किया जाता है वाई, Greater than and equals to A, less than and equals to B. A और बी इसको ऐसे डिनोट किया था क्लोज ब्रैकेट से, और इसको इसका डायग्राम इस टाइप से, open at one end and close at other. इसमें जैसे ये है, इसमें ए तो इंक्लूड हो रहा है लेकिन बी इंक्लूड नहीं हो रहा है, तो जो इंक्लूड हो रहा है वहाँ पे क्लोज ब्रैकेट बना दिया और यहाँ पे ओपन ब्रैकेट बना दिया। इस जगह बी इंक्लूड हो रहा है लेकिन ए इंक्लूड नहीं हो रहा है, तो बी की जगह क्लोज ब्रैकेट बना दिया और ए की जगह ओपन ब्रैकेट बना दिया। तो बी को यहाँ इंक्लूड किया, यहाँ ए को इंक्लूड नहीं किया। तो ये है इंटरवल्स ऑफ सबसेट्स कि हम इस इंटरवल को इस, इसको देखकर हम पता लगा सकते हैं कि उसकी इंटरवल क्लोज्ड है या ओपन है। इंटरवल में एक चीज बता दी हूँ कि b माइनस ए अगर आप करते हो, यानी जो हमारी एंड वाली इंटरवल थी ये वाली और ये थी a, b माइनस ए करते हो तो वो हमारे को मिलती है लेंथ ऑफ द इंटरवल्स, ठीक है। चारों ही केसेस में, यानी A B closed, A B open, एक साइड से क्लोज, एक साइड से ओपन और एक साइड से ओपन, एक साइड से क्लोज्ड, वो वाले सारे केसेस में आपको अगर b माइनस ए करते हो तो आपको उस इंटरवल की लेंथ मिलती है। ऑब्वियसली इसके बीच की लेंथ निकालनी है तो एक में से बी में से ए को माइनस करना पड़ेगा। अब हम लास्ट के दो टॉपिक्स और पढ़ते हैं इस एक्सरसाइज के। पढ़ते हैं पावर सेट। पावर सेट क्या बोल रहा है? पावर सेट बोल रहा है the set of all the subsets. हमारे जितने भी सबसेट्स हैं उनका जो सेट होता है वो कहलाता है पावर सेट, ठीक है। सबसे पहले इसको मैं एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगी, ये आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। अब इसको डिनोट किया जाता है पी ए से, ठीक है। इसको किससे डिनोट किया जाता है? पी ए से। यानी अगर मेरा ए सेट है वन और टू तो इसका पावर सेट होगा पी ए। अगर मेरा सेट बी है तो उसका पावर सेट होगा पी बी। अगर मेरा सेट सी है तो उसका पावर सेट होगा सी। कोई भी सेट होता है हमारा ए बी सी तो उसका पावर सेट जो होगा वो P A, P B, P C से कहलाएगा। अब इसका पावर सेट क्या होता है? सबसे पहला मैंने आपको बताया था फाई जो होता है वो हर एक सबसेट का एलिमेंट होता है। फाई जो होता है वो हर एक सबसेट होता, सबसेट होता है, फाई हर सेट का सबसेट होता है। तो पावर एलिमेंट का जो मेरा फर्स्ट होगा वो होगा फाई, ठीक है। दूसरा एक और चीज बताती हूँ कि इसके जो एलिमेंट्स होंगे वो हमेशा पावर सेट में सेट की तरह बनेंगे, यानी जो एलिमेंट्स होंगे ना वो सिंगल सिंगल सेट बनेंगे, यानी वन जो है वो मेरा सेट की फॉर्म में आएगा, ठीक है। मतलब every element of a power set is a set. Power, power set के सारे एलिमेंट्स एक सेट होते हैं। अब जैसे वन आया वो सेट फॉर्म बना, टू, टू को भी मैं क्या बनाऊंगी, एक सेट बनाऊंगी, ठीक है। और ये भी मैंने पढ़ाया था कि हर एक सेट उसका खुद का सबसेट होता है, every set is a subset of itself. तो इसका मतलब इसके सबसेट क्या होंगे, वन और टू, ठीक है। आया समझ में? तो इसका पावर सेट मेरा क्या बना, एक तो फाइव तो हो गई, साथ में इस वन का एलिमेंट जो है वो एक सेट बन जाएगा, इस टू जो एलिमेंट है ये भी एक सेट बन जाएगा, एक थ्री जो एलिमेंट है, थ्री एलिमेंट है ही नहीं सॉरी, एक जो वन और टू इटसेल्फ है वो उसका खुद का एक एलिमेंट यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैं काउंट करती हूँ कितने आए, वन टू थ्री और फोर, फोर एलिमेंट्स मेरे आए हैं पावर सेट में, ठीक है, तो हमेशा आप ध्यान रखिए कि आपके कितने एलिमेंट्स हैं, यहाँ पे दो एलिमेंट्स हैं तो टू की पावर टू आपका बना फोर, तो चार एलिमेंट्स बने मेरे पावर सेट में। अगर मेरे पास एलिमेंट्स जैसे बी एक सेट है वन टू थ्री, तो इसके कितने पावर सेट में एलिमेंट्स बनेंगे, तो टू की पावर थ्री हो जाएगा वो, ठीक है, यानी टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट एलिमेंट्स हो जाएंगे। अगर बाय चांस मेरे चार एलिमेंट्स हैं, one two three four elements हैं एक एलिमेंट एक में, तो इसके पावर सेट में कितने एलिमेंट्स होंगे, टू की power four, that is sixteen elements होंगे इसके पावर सेट में। तो आप ऐसे चेक कर सकते हैं कि मेरे कितने एलिमेंट्स पावर सेट में होंगे और मैंने सही बनाए कि नहीं बनाए, तो इसके थ्रू आप चेक कर सकते हैं कि फोर एलिमेंट्स हो रहे हैं, एट एलिमेंट्स हो रहे हैं। फाइव को मत भूलिएगा, हमेशा एक फाइव जो है वो आपका सबसेट होगा ही होगा, ठीक है। तो ये तो था पावर सेट जो मैंने यहाँ पे आपको बता रखा है, वही चीज़ मैंने यहाँ एक्सप्लेन कर रखी है कि ये, इसके चार हैं, N that is number of elements of a power set will be equals to two की पावर एम, और एम वो होते हैं जितने हमारे नंबर ऑफ एलिमेंट्स होते हैं। ये रहा a set with m elements then power set will have two की पावर एम। अब हम लास्ट टॉपिक पढ़ते हैं जो कि है हमारा यूनिवर्सल सेट। यूनिवर्सल सेट क्या बोल रहा है, the basic set is called universal set denoted as U. हम इसको कैसे डिनोट करते हैं, यू से, ठीक है। यूनिवर्सल सेट को हम कैसे डिनोट करते हैं, यू से। अब जैसे व्हाट इज यूनिवर्सल सेट मैं समझाती हूँ, एक एग्जांपल देते हैं। यहाँ पे लिख रखा है मैंने, set of all natural number is basic set that is universal set and prime numbers, even number etcetera are the subsets are like A B C. इसमें क्या बोल रहा है, जैसे एक सेट लिया मैंने, यूनिवर्सल सेट को यू से डिनोट करते हैं, इसमें मैंने डाल दिए ऑल दी नेचुरल नंबर्स, सारे के सारे नेचुरल नंबर्स मैंने इस सेट में डाल दिए। अब इसमें मेरे सबसेट्स क्या बन सकते हैं, मैंने एक सबसेट बनाया ऑल प्राइम नंबर्स का, ठीक है, ये एक सबसेट बनाया। दूसरा मैंने एक सबसेट बनाया ऑल ऑड नंबर्स का एक सबसेट, ठीक है, ऐसे आप बना सकते हैं बहुत सारे। तो ये जो होगा, ये जिसमें सारे चीजें इंक्लूडेड हैं, ये कहलाता है मेरा यूनिवर्सल सेट, यानी जो मेरा बेसिक सेट होता है जिससे मेरे दूसरे सेट सारे निकलते हैं, जिससे मेरे सबसेट्स बनते हैं, वो मेरा कहलाता है बेसिक सेट, ठीक है। इसको हम बोलते हैं यूनिवर्सल सेट यानी बेसिक सेट, ये कहलाता है यूनिवर्सल सेट, इसको यू से डिनोट किया जाता है। इसके थ्रू अपन जितने भी सारे, जैसे मैंने अगर बनाया ए टू जेड के अल्फाबेट्स का एक सेट बनाया, ठीक है, इसमें से मैंने वॉवेल्स निकाले, वो एक सेट बनाया, कॉन्सोनेंट्स का एक सेट बना दिया। तो ये मेरे जो बने हैं, ये मेरे क्या बने, सबसेट, जिनको हम ए बी और सी से डिनोट करते हैं, ये भी मेरा क्या है, सबसेट है। इसको भी हम किसी भी वेरिएबल से, अल्फाबेट से डिनोट कर सकते हैं, कैपिटल अल्फाबेट से। तो ये जो ए टू जेड का मेरा जो पूरा कॉम्बिनेशन है अल्फाबेट का, ये मेरा कहलाता है यूनिवर्सल सेट, ठीक है, जिसको हम यू से डिनोट करते हैं। यानी जो पूरा बड़ा सेट है जिसमें से आप सबसेट्स बनाते हो, वो आपका यूनिवर्सल सेट यानी बेसिक सेट कहलाता है, जिससे आपके सबसेट्स बनते हैं, ठीक है। तो अब आप नेक्स्ट एक्सरसाइज जो है 1.3 वो आप सॉल्व कर दीजिए, बहुत ईजी सी एक्सरसाइज है, हो जाएगी वो। इन कंसेप्ट, इन कंसेप्ट के ऊपर ही है, subsets, universal set, power sets, इन्हीं के ऊपर बनी हुई है वो एक्सरसाइज। तो आप सॉल्व करिए और कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए, और please like and subscribe my channel. Thank you.